हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोफिनॉक्स क्रीम के बारे में, जो कि इस क्रीम का इस्तेमाल त्वचा से जुड़ी रोगों को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं सोफिनॉक्स क्रीम के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, इस दवा को किस तरीके से लगाना है, इस्तेमाल करने का क्या सही तरीका है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं सोफिनॉक्स क्रीम, जो कि आपको यह पाँच ग्राम, दस ग्राम, पंद्रह ग्राम, बीस ग्राम की पैकिंगों में भी अवेलेबल हो जाती है। पचास सौ रुपये से इसका प्राइस स्टार्ट हो जाता है और डेढ़ सौ रुपये की प्राइस में आपको अवेलेबल हो जाती है। इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। एपेक्स कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। हमने यह बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे में जाना सोफिनॉक्स क्रीम के बारे में। अब बात करते हैं सोफिनॉक्स क्रीम में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है, सोडियम फ्यूसीडेट। इसे फ्यूसिडिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं कौन सी क्लास से बिलोंग करता है। तो फ्यूसिडिक एसिड जो कि एक तरीके का एंटीबायोटिक एंटीबैक्टीरियल क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। बैक्टीरिया से होने वाले जो भी इन्फेक्शन होते हैं त्वचा में, उन सभी को खत्म करने के लिए काफ़ी कारगर होता है। किस तरीके से काम करता है तो बैक्टीरियाज को जो बढ़ने के लिए प्रोटीन की ज़रूरत होती है तो उन ज़रूरतों को यह बंद कर देता है, जिसके कारण से बैक्टीरियल ग्रोथ बंद हो जाती है और जिस प्रकार की बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है त्वचा में वह सभी खत्म हो जाती हैं। इस तरीके से यह काम करता है। कौन कौन से पर्पजों में इस्तेमाल किया जाता है तो ये दाद, खाज, खुजली, लाल चकत्ते, त्वचा में जलन होना, पसीने के कारण जांघों के आसपास रेडनेस हो जाना या दाद या खुजली होने की समस्या होती है या किसी प्रकार की बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, रिंग बम बन जाने की समस्या होती है, त्वचा में खुजली के कारण लालीपन आ जाता है या त्वचा में खुजली के कारण बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो जाती है, तो उन सभी कंडीशनों में भी काफ़ी कारगर होता है। तो यह बैक्टीरियल इन्फेक्शन से जुड़ी त्वचा रोगों में खत्म करने के लिए काफ़ी कारगर क्रीम है, इनके यह बेनिफिट है। बात करें किस तरीके से इस्तेमाल करना है तो जिस एरिया पे भी आपको इन्फेक्शन है उस एरिया को अच्छे से धो लीजिए। धोने के लिए आप किसी अच्छे मेडिकेटेड सोप या गुनगुने पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। उस एरिया के सूख जाने के बाद हल्के हाथों से अप्लाई कर सकते हैं। इस बात का जरूर ध्यान रखें कि लगाते वक्त ज़्यादा रगड़ना नहीं है, हल्के हाथों से लगा करके छोड़ देना है। इस तरीके से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस क्रीम का इस्तेमाल त्वचा पे, चेहरे के त्वचा पे इस्तेमाल ना करें, आंख और मुंह से दूर रखें। इसके साथ ही साथ आप इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मेसिस्ट से जरूर कंसल्ट करें, उसके बाद ही इस्तेमाल करें। किसे नहीं लेना है। अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल ना करें और कर रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह के बाद करें। क्या नुकसान हो सकता है अगर अगर लेने के बाद बहुत ज़्यादा जलन होती है जिस एरिया पे आप लगाते हैं या बहुत ज़्यादा खुजली लालीपन बढ़ जाता है तो आपको ये सूट नहीं करा और आपको ये इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस प्रकार का इसका नुकसान देखने को मिल सकता है। तो यही था सोफिनॉक्स क्रीम के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.